हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए ten thousand year of grass refine के लेटेस्ट एपिसोड को लेकर आ गया हूं। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये एपिसोड पसंद आएगा, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हाँ, तो चलिए आप लोगों का बिना कोई टाइम जाए किए चलते हैं इस एपिसोड की तरफ। इस एपिसोड की भी शुरुआत बिल्कुल उसी सीन से होती है जहाँ पर हम लोगों का लास्ट एपिसोड खत्म हुआ था, जहाँ पर इन पपेट्स ने इन सभी लोगों के ऊपर हमला कर दिया था। लेकिन ये लड़की इन लोगों को मार रही होती है और वो इस चीज को देखकर बहुत ही ज्यादा शौक होती है कि वो लोग यहाँ पर मर नहीं रहे हैं और वो बोलती है ये लोग आखिरकार आए कहाँ से हैं, क्योंकि मेरे हेवनली आई की पावर भी इन लोगों को नुकसान नहीं पहुंचा पा रही है। इसके बाद ये लड़की एल्डर काओ को बोलती है जल्दी से आप मदद के लिए प्रिंसेस को यहाँ पर वापस लाइए। इस पर एल्डर काओ बोलता है मैं यहाँ पर इन पपेट्स को जान से मार डालूंगा। एल्डर काओ यह बोलने के बाद यहाँ से भागकर एक पपेट को मारने के लिए जा रहे होते हैं, लेकिन तभी उनका पैर किसी चीज में फंस जाता है और वो नीचे की ओर गिर जाता है। इस चीज को देखकर एक एल्डर उनकी जान को बचाने के लिए अपने तिलस्मान से उस पपेट के ऊपर हमला कर देता है, जिनकी वजह से ये पपेट बहुत ही ज्यादा दूर जाकर गिरते हैं। इस चीज को देखकर ये एल्डर बोलता है सच में ये पपेट्स बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, अगर हम लोगों ने जल्दी ही कुछ नहीं किया तो हम लोग यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी मुसीबत में फंसने वाले हैं। ये एल्डर ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी एक पपेट इसके ऊपर हमला कर देता है, जिसकी वजह से ये एल्डर सीधे जाकर एक पेड़ से टकराता है और यहाँ पर एक एनर्जी का ब्लास्ट होता है, जिसकी वजह से ये सभी लोग आपस में मिल जाते हैं और ये एल्डर सभी लोगों को बताने लगता है अगर हम लोगों ने यहाँ पर अच्छे तरीके से फाइट नहीं की तो आज हम लोगों की मौत यहीं पर हो जाएगी, क्योंकि ये फाइट लाइफ और डेथ की होने वाली है। ये एल्डर ये सब बोल ही रहा होता है। हम लोगों को इन पपेट्स लोगों को दिखाया जाता है जो कि चारों तरफ से इन लोगों को घेर लिए थे, लेकिन तभी दोबारा से हम लोगों को इन लोगों को दिखाया जाता है जो कि इन पपेट लोगों के ऊपर हमला करने के लिए जाने लगते हैं। इस चीज को दूर से सुयान भी देख रहा होता है और वो अपनी थोड़ी सी पावर का यूज करता है, जिसकी वजह से यहाँ पर टाइम रुक जाता है, जो कि आप लोग देख ही सकते हो। इसके बाद सुयान इन लोगों के पास एक प्रोटेक्टिव बैरियर बना देता है और यहाँ पर जितने भी पपेट्स होते हैं उन सभी लोगों को यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर देता है। इसके बाद हम लोगों को इन एल्डर लोगों को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पर बहुत ही ज्यादा शौक हो जाते हैं कि आखिरकार ये पपेट लोग कहाँ पर चले गए और वो लोग यहाँ पर बोलने लगते हैं कि हम लोगों की मदद किसने की, लेकिन तभी इस लड़की की नजर सुयान के ऊपर पड़ जाती है और वो सुयान का शुक्रिया अदा करने लगती है कि उन लोगों ने सही टाइम पर आकर इन लोगों की जान यहाँ पर बचा ली है, क्योंकि ये पपेट्स बहुत ही ज्यादा पावरफुल थे। ये लड़की ये सब बोल ही रही होती है, लेकिन तभी ये एल्डर आगे की ओर आते हुए सुयान को बोलता है अच्छा हुआ कि तुमने इन पपेट्स को मार डाला, नहीं तो हम लोग तो इसे कभी भी नहीं मार पाते, क्योंकि इन पपेट्स ने यूजी को तो बर्बाद कर दिया है, इसलिए हम लोग यहाँ पर आ गए हैं ताकि तुम्हारे स्पिरिचुअल गार्डन की सुरक्षा कर सके। ये एल्डर ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी सुयान इन लोगों के सामने एक एक होली पील को अपेयर कर देता है। इस चीज को देखकर ये सभी लोग बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं और ये लोग यहाँ पर सुयान का शुक्रिया अदा भी करने लगते हैं। इस चीज को देखकर सुयान इस मामले की जिम्मेदारी इन दोनों एल्डर को देखकर यहाँ से जाने लगता है और इसके पीछे पीछे ये लोग भी जाने लगते हैं। लेकिन तभी ये सीन कट होता है, हम लोगों को इस ब्लड पूल को दिखाया जाता है जिसके ऊपर ये आदमी अपनी पावर से हमला कर रहा होता है और वो इस पूल को बोल रहा होता है तुम ही हो इस दुनिया में जो कि मुझे समझ पाती हो और तुमने जो चीज मुझे दी थी वो सच में बहुत ही ज्यादा दुर्लभ है। ये आदमी ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी ये सीन कट होता है, हम लोगों को दोबारा से सुयान को दिखाया जाता है जो कि एक पैलेस के पास आ गया होता है और उसके आगे आगे ये लड़का जा रहा होता है और वो बोल रहा होता है यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मुझे अभी तक एक मनुष्य की गंध भी नहीं आई है। ये लड़का ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन सुयान के पैरों के पास बहुत ही ज्यादा रेड कलर की एनर्जी आने लगती है। इस चीज को ये लड़का भी देख लेता है, लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जो कि इस जगह से टेलीपोर्ट होकर कहीं पर चला जाता है, जिसकी वजह से ये लड़का बहुत ही ज्यादा घबरा जाता है और वो बोलता है सुयान तुम कहाँ पर चले गए। लेकिन तभी हम लोगों को इस आदमी को दिखाया जाता है जो कि इस लड़के को बोलता है सुयान तो किसी का भोजन बनने के लिए चला गया है। इस बात को सुनने के बाद ये लड़का इस आदमी का मजाक उड़ाते हुए बोलता है तुमने खुद अपने पैरों के ऊपर कुल्हाड़ी मारी है, इसलिए मुझे लगता है कि तुम एक पागल इंसान हो, क्योंकि तुमने सुयान को किडनैप कर कर अपने मौत को चुनौती दी है और तुम बहुत ही जल्द यहाँ पर मरने वाले हो। ये लड़का ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जो कि इस जगह पर आ जाता है। इस चीज को देखकर ये डीमन किंग सुयान को बोलता है आखिरकार हम लोगों को यहाँ पर क्यों टेलीपोर्ट किया गया है, जिस पर सुयान बोलता है हम लोगों को यहाँ पर जरूरी मजा आएगा। जिस पर डीमन किंग बोलता है तुम किस चीज के बारे में बात कर रहे हो मुझे भी बताओ। और डीमन किंग यह बोलने के बाद अपने आगे की ओर मुड़ जाता है और वो अपने आगे के नजारे को देखकर बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है और वो सुयान को बोलता है तुमने मुझे कहाँ पर ले आया है। डीमन किंग ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को सभी लोगों के यहाँ पर डार्क साइड को दिखाया जाता है जो कि इस लड़की की बातों को मान रहे होते हैं और ये सभी लोग सुयान के साथी के क्लोन होते हैं। इस चीज को देखकर सुयान इन लोगों की तरफ जाने लगता है, लेकिन तभी डीमन किंग से रोकते हुए बोलता है तुम यहीं पर रुको और तुम मुझे इस चीज के बारे में समझाओ कि यहाँ पर हो क्या रहा है, क्या ये सब लोग मर गए हैं। जिस पर सुयान बोलता है तुम्हें गलत फहमी हुई है और वो ये बोलकर एक आदमी के सर को यहाँ पर डिस्ट्रॉय कर देता है। इस पर डीमन किंग बोलता है सुयान तुमने अभी जो कुछ भी बोला वो सब कुछ मेरे सिर के ऊपर से पार हो गया, इसलिए तुम मुझे डिटेल में समझाओ। इस पर सुयान डीमन किंग को समझाते हुए बोलता है ये सभी लोग यहाँ पर एक स्पिरिचुअल बॉडी है और इन सभी लोगों को कोई दूसरा कंट्रोल कर रहा है। सुयान ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी यहाँ पर जितने भी क्लोन होते हैं वो सभी क्लोन एक एक करके एक्टिवेट हो जाते हैं। इस चीज को देखकर डीमन किंग बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है और वो सुयान के पीछे छुप जाता है। लेकिन तभी हम लोगों को इन क्लोन को दिखाया जाता है जो कि सुयान को बोलता है मैं कौन हूँ, अगर तुमने इस बात का गलत जवाब दिया तो तुम्हें इसके लिए सजा दिया जाएगा। इस चीज को देखकर डीमन किंग सुयान को बोलता है तुम्हें तो डीमन बना दिया गया है। डीमन किंग के यह बोलने के साथ ही हम लोगों के सुयान के डार्क साइड को दिखाया जाता है जो कि दिखने में बहुत ही ज्यादा खौफनाक होता है और वो रियल सुयान को बोलता है अगर तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया तो तुम्हें इसके लिए सजा दिया जाएगा। और वो ये बोलकर सुयान के बहुत ही ज्यादा नजदीक चला जाता है, लेकिन यह सीन यहीं पर कट होता है। हम लोगों को बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर ये दोनों बहुत ही आइकॉनिक लेवल से फाइट कर रहे होते हैं, लेकिन इस फाइट में इस आदमी की पावर ज्यादा होती है जिसकी वजह से यह लड़का पीछे की ओर चला जाता है और ये आदमी इस लड़के को बोलता है तुम्हारी पावर इतनी ज्यादा नहीं है कि तुम मेरे हेवनली पावर का सामना कर पाओगे, क्योंकि मेरा हेवनली पावर बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। ये आदमी ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी ये लड़का अपने बहुत सारे क्रिस्टल को अपेयर कर लेता है, उससे इस आदमी के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन ये आदमी बहुत ही आसानी के साथ में इन सभी चीजों को रोक लेता है। इस चीज का फायदा उठाकर ये लड़का अपने स्पिरिचुअल पन से इस आदमी के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन तब तक ये आदमी भी फॉर्म में आ गया होता है, उसे यहाँ पर बहुत ही ज्यादा मारने लगता है और वो बोलता है आज मैं तुम्हें मार डालूंगा। ये बोलने के बाद ये आदमी कंटिन्यू इस लड़के के ऊपर हमला करने लगता है, जिसकी वजह से ये लड़का इस फाइट में बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो जाता है और ये आदमी इसके ऊपर खड़ा होते हुए बोलता है अब तुम्हारा मरना यहाँ पर तय है। तभी ये लड़का अपने मन में सोचता है सुयान अगर तुमने कुछ और देर की तो मैं यहाँ पर मारा जाऊंगा और वो ये बोलकर बहुत ही ज्यादा इंजर्ड हो जाता है। इस बात को ये आदमी भी सुन लेता है और वो इस लड़के को बोलता है तुम्हारा तो यहाँ पर मरना तय है और रही बात यहाँ पर तुम्हारे साथी की, वो तो अब तक मर गया होगा।
इसलिए तुम व्यर्थ में यहाँ पर इसका इंतजार कर रहे हो, इसलिए लड़के मैं तुम्हें भी तुम्हारे मालिक के पास पहुंचा दे रहा हूँ। और ये बोलकर अपनी एनर्जी के प्रेशर को और भी ज्यादा बढ़ा देता है, जिसकी वजह से इस लड़के को बहुत ही ज्यादा पेन हो रहा होता है। लेकिन तभी उसे याद आता है कि सुयान ने तो उसे कुछ चीजें दी थी। इस बात की याद आने के बाद यह लड़का इस चीज को अपेयर कर लेता है और उससे इस आदमी के ऊपर हमला कर देता है, जिसकी वजह से वह दूर जाकर गिरता है। लेकिन तभी हम लोगों को इन बीजों को दिखाया जाता है जिसके अंदर से यहाँ पर ब्लास्ट होने लगती है और इसके अंदर से ये तरबूज बाहर आते हैं। इस चीज को देखकर यह आदमी बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है, लेकिन तब तक ये तरबूज एक एक कर कर इस आदमी के ऊपर हमला करने लगते हैं, जिसे ये आदमी डॉज कर रहा होता है। और वो बोलता है आखिरकार ये चीजें हैं क्या। इस चीज को देखकर ये आदमी शौक हो ही रहा होता है, लेकिन तभी यह लड़का बोलता है अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे। इस बात को सुनने के बाद इस आदमी को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अपने एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल अटैक को यहाँ पर क्रिएट करने लगता है और उससे इन तरबूजों के ऊपर हमला कर देता है। लेकिन ये तरबूज यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ में इस अटैक को ही एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इस चीज को देखकर ये आदमी बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है और वो बोलता है आखिरकार ये कैसे हो सकता है। ये आदमी ये सब बोल ही रहा होता है, लेकिन तभी हम लोगों को इन तरबूजों को दिखाया जाता है जो कि अपने ग्रीन कलर की एनर्जी से इस आदमी के ऊपर हमला कर देता है, जिसकी वजह से इसके चारों ओर ग्रीन कलर की एनर्जी फैल जाती है। और जब ये ग्रीन कलर की एनर्जी हटती है तब ये आदमी इस चीज को देखकर ये आदमी बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाता है और वो इन तरबूज लोगों को बोलता है मैं तुम लोगों को यहाँ पर मार डालूंगा। इस चीज को ये लड़का भी देख रहा होता है और वो इस आदमी का फुल मजे लेते हुए बोलता है अब जो तुम्हारे साथ होने वाला है वो तुमने कभी सोचा भी नहीं होगा। और इस लड़के की बोलने की देरी थी तभी हम लोगों को इस आदमी को दिखाया जाता है जिसकी बॉडी यहाँ पर ग्रीन कलर की एनर्जी में बदल कर गायब होने लगती है, जिसकी वजह से वो अपनी मदद के लिए यहाँ पर इस लड़की को बुलाता है जो कि यहाँ पर आ जाती है और वो बोलती है तुम लोग यहाँ पर कितना ज्यादा शोर मचा रहे हो। इस लड़की को देखने के बाद ये आदमी भी बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है और वो उसे बोलता है अब तुम मुझे यहाँ पर बचा लो। जिस पर ये लड़की बोलती है तुम इतनी आसानी के साथ में कैसे इस लड़के के हाथों से हार गए, इसलिए अब मैं तुम्हें दोबारा से किसी दूसरे खिलौने में बदल भी नहीं सकती हूँ। और वो ये बोलकर इस आदमी के सीने में अपने हाथ को घुसा देती है, जिसकी वजह से ये आदमी शायद यहीं पर मारा जाता है। इस आदमी को मार डालने के बाद ये लड़की धीरे धीरे कर इस लड़के की तरफ बढ़ने लगती है और वो बोलती है बहुत दिनों से तुम्हारे साथ मेरी मुलाकात नहीं हुई है, इसलिए आज तुम ही मेरे नए खिलौने बनोगे। इस बात को सुनने के बाद ये लड़का अपनी जान को बचाकर यहाँ से भागने लगता है, लेकिन तब तक ये लड़की अपनी पावर का यूज कर इसे यहाँ पर ट्रैप कर लेती है और ये लड़की यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खुश होने लगती है। लेकिन तभी हम लोगों को सुयान को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पर अपेयर हो जाता है और वो इस लड़की को बोलता है हाँ, तुमने इतने ज्यादा कमजोर पपेट को क्यों बनाया है जो कि मेरे एक अटैक को भी संभाल नहीं पाए और इन लोगों की मौत हो गई। और सुयान के यह बोलने के साथ ही हम लोगों का यह एपिसोड हो जाता है खत्म। अगर आप लोगों को Video पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और Video को like. Thank you for watching.